नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं बिहार बोर्ड एग्जाम 2022 class nine set A Hindi exam date है आपका 2 मार्च 2022। 2 मार्च को आपको जो है एग्ज़ाम होने वाला है। मैथ और साइंस के लिए आप लाइव क्लास देख सकते हैं आठ बजे। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। दोस्तों, आप हमारे पिछले वीडियो में साइंस और मैथ सोशल साइंस का देख सकते हैं पेपर। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मुंशी जी की पुत्री का नाम क्या था? मुंशी जी की पुत्री का नाम क्या था? ऑप्शन है आपके पास सीता, राधा, गीता, भगजोगनी। तो दोस्तों, आपको हम बता दें मुंशी जी के पुत्री का नाम था भगजोगनी। हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, तिलक दहेज के ज़माने में, तिलक दहेज के ज़माने में डॉट डॉट देख रहे हैं यहाँ पे खाली है, पैदा करना मूर्खता क्या था? लड़का, लड़की, बूढ़े, बच्चे। अब देखिए, तिलक दहेज के ज़माने में पैदा करना, तो पैदा बूढ़े तो होंगे नहीं, तो यहाँ है आपके पास ऑप्शन अब बच गया लड़का, लड़की और बच्चे। तो बच्चे भी बहुत हो गए, तो यहाँ बचा अब आपका लड़का और लड़की। तो लड़का का जानते हैं आपकी दहेज दिलाता नहीं है, तो आ गया यहाँ पे ऑप्शन आपका लड़की। तो हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, तो दोस्तों तीन नंबर क्वेश्चन है, मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? आपके पास ऑप्शन है व्यवहार यानी कि गिरिब्रज, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, नालंदा। तो मगध की प्राचीन राजधानी जो है व्यवहार गिरिब्रज थी। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, फहान भारत में किस देश से आया यात्री था? आपको बताना है किस देश से आया था, तिब्बत, जापान, हिंदेशिया या चीन से? तो दोस्तों चीन से आया था। हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मेघदूत बनकर किसका प्रेम संदेश ले गया था? मेघदूत बनकर किसका प्रेम संदेश ले गया था? विरही श्री राम का, वियोगिनी राधा का, विरही यक्ष का, राधा प्रेमी कृष्ण श्री कृष्ण का। तो दोस्तों मेघदूत जो है बनकर किसका प्रेम संदेश ले गया था? तो विरही यक्ष का। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, बच्चे किन की कहानियाँ सुनने को ज़्यादा उत्सुक रहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे जो है कहानियाँ किसका ज़्यादा सुनना पसंद करते हैं? माता पिता का नहीं, पास पड़ोस की नहीं, भाई बहन का, ये सब नहीं सुनना पसंद करेंगे। क्या पसंद करेंगे? तो भूत प्रेत का। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर, भूत प्रेत। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, बिरजू का बपा किस सवारी से परि सपरिवार नाच देखने गया था? यानी कि परिवार जो है, मिस्टेक से लिखा गया दोस्तों, तो परिवार जो है नाच देखने गया था बिरजू की। तो मांगी हुई जीप से, सरकारी बस से, बैलगाड़ी से, मुखिया जी के ट्रैक्टर से। तो बिरजू जो है उसके परिवार जो है बैलगाड़ी से जो है देखने गया था लो। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, लाल पान की बेगम एक कहानी है। तो दोस्तों आपको हम बता दें, लाल पान की बेगम जो है आंचलिक कहानी है। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के प्रथम भारतीय छात्र थे। तो दोस्तों आपको हम बता दें भारतीय छात्र थे सर आर पी पराजय। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ते में स्टार थिएटर की स्थापना किसने की? तो थिएटर की स्थापना जो है दोस्तों आपको हम बता दें कि मिस्टर स्टीवेंस ने किया था। मिस्टर स्टीवेंसन ने किया था। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, बाल्यकाल से भाषा शिक्षा के साथ और किस शिक्षा की आवश्यकता है? तो दोस्तों आपको हम बता दें शिक्षा की जो आवश्यकता है वो भाव शिक्षा की आवश्यकता है। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, रामायण और महाभारत का मूल रूप से भाषा में लिखे ग्रंथ है तो संस्कृत है। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, टाल्सटाय ने टाल्सटाय ने अपनी द्वारा लगाए गए पेड़ों की सावधानी से रक्षा की माँ, यानी कि टाल्सटाय ने अपनी माँ द्वारा लगाए गए पेड़ों की सावधानी से रक्षा की। हमारा आंसर हो गया माँ। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, टाल्स राय के घर दिखलाने में टाइल्स राय के डॉट डॉट रह चुके व्यक्ति की गाइड थे सचिव, सचिव रह चुके थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, रेल की प्रगति देखने के लिए आपको कहाँ घुसना चाहिए? रेलगाड़ी के डिब्बे में। रेलगाड़ी के डिब्बे में आप घुसेंगे तब आपको पता चलेगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, लेखक के, लेखक शरद जोशी ने रेल टिकट को क्या कहा है? रेल टिकट को कहा था देह धरे को दंड, देह धरे को दंड। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, विद्यार्थी के सामने निबंध लिखने के क्रम में सबसे बड़ी भ्रांत धारण किसको लेकर है? तो पृष्ठ संख्या की। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जगदीश नारायण चौबे, जगदीश नारायण चौबे डॉट डॉट प्रदेश के निवासी हैं, तो बिहार प्रदेश के निवासी हैं। हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान प्रदेश की राजधानी है जयपुर, तो हमारा आंसर हो जाएगा जयपुर ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, राजस्थान में विशाल डॉट डॉट की अधिकता है। तो दोस्तों आपको हम बता दें, राजस्थान में विशाल मरुभूमि की अधिकता है। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, रुको बच्चों, रुको बच्चों कविता में कवि ने बच्चों को क्या शिक्षा दी है? तो दोस्तों आपको हम बता दें, सोच विचार आगे बढ़ने की, सोच विचार आगे बढ़ने की। अगला प्रश्न है, न्यायाधीश के माध्यम से, न्यायाधीश के माध्यम से कवि ने हमारी डॉट डॉट व्यवस्था पर टिप्पणी की, न्याय की। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। समुद्र, समुद्र शीर्षक कविता से हमें क्या संदेश मिलता है? समुद्र से यही हमको शिक्षा, शिक्षा मिलता है या संदेश मिलता है दूसरे के अभावों को पूर्ति करने का। तो हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कवि के अनुसार डॉट डॉट की वस्तु का रफ्तार सुस्त होता है। तो दोस्तों आपको हम बता दें, कवि के अनुसार जाड़े की वस्तु का रफ्तार सुस्त होता है। यहाँ पे हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निभो की मौत पर, निभो की मौत पर कविता डॉट डॉट पुस्तक से ली गई है, तो रात पाली। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कवि ने नीमू की तुलना किससे की है? तो कवि ने नीमू की तुलना जो है दोस्तों आपको हम बता दें भीगी हुई चिड़िया से की है। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ईश्वर तत्व की अवधारणा से कवि डॉट डॉट की आधारभूत कारण है, तो दुख से है। तो दोस्तों हमारा आंसर हो गया दुख ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कवि का ईश्वर उससे क्या क्यों नाराज हैं? कवि का ईश्वर उससे क्यों नाराज है? तो उसने दुखी न रहने की ठान ली थी, इसीलिए नाराज हुए। तो हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे देश के दक्षिण के समुद्र का नाम, हमारे देश के दक्षिण के समुद्र का नाम क्या है? तो हिंद महासागर। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कुछ सवाल शीर्षक कविता से हमें किसकी जानकारी मिलती है? दोस्तों आपको हम बता दें प्राकृतिक परिवर्तन के रहस्य की। हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मान मिलने पर, मान मिलने पर भी हम क्या करते हैं? गीतों की खेती कर पाएंगे। गीतों की खेती कर पाएंगे। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। हम आज़ाद हिंदुस्तान में कैसा नर्तन कर पाएंगे? तो दोस्तों आपको हम बता दें मोरोसा। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बचना जी किस पुरस्कार से सम्मानित हुए थे? बचना जी, तो दोस्तों आपको हम बता दें साहित्य अकेडमी पुरस्कार से हमारा आंसर हो गया ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। इस कविता में राजा की निकल रही सवारी वर्णन है, तो रवि राजा की है। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। महादेवी वर्मा ने अपने आप को नीर भरी दुख की डॉट डॉट कहा है, तो बदली कहा है। हमारा आंसर हो गया डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा के जीवन इतिहास का क्या परिचय है? क्या परिचय है आपको बताना है। तो कल जन्म लेना है और आज मरना है, ये उनका कहना था। तो हमारा आंसर हो गया बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविवर हरि अवधि जी किस युग के कवि हैं? तो दोस्तों बता दें द्विवेदी युग के। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। डॉट डॉट देख रहे हैं कि आप पहले ही डॉट डॉट है कि बेला में प्रकृति सौंदर्य मोहक लगता है, तो प्रातः काल में यानी कि सुबह सुबह। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक ही नदी में क्या करोड़ों बनते हैं और मिटते हैं? तो दोस्तों आपको बता दें तरंगे। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नदी नदी की गोद में उत्पन्न लहरें फिर डॉट डॉट में ही समाहित होता है, तो नदी नदी में ही समाहित होता है। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंजन रचित एकमात्र काव्य पुस्तक का नाम है, तो मधुमालती। हमारा आंसर हो गया ए नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंजन की प्रसिद्ध एक सूफी कवि के रूप में है, सूफी। तो हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लीलावती लीलावती डॉट डॉट की सवारी से स्टेशन से घर आई थी। तो दोस्तों आपको हम बता दें जीप से। हमारा आंसर हो गया ए नंबर। लीलावती के दोनों भतीजे का नाम डॉट डॉट और सुरेश था, नरेश और सुरेश था। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बोलने में बोलने में अष्टावक्र साधारण की आदमी से डॉट डॉट समय लेता था। तो दोस्तों आपको हम बता दें समय लेता था पाँच गुना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, गर्मी के दिनों में अष्टावक्र माँ बेटे कहाँ सोया करते थे? तो मंदिर की सीढ़ियों पर। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। शिव शिव डॉट डॉट के गीत लोकगीतों के प्रसिद्ध भक्ति गीत माने जाते हैं। तो पार्वती, शिव पार्वती के गीत के। हमारा आंसर हो जाएगा पार्वती। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बक्सर के जिले बराही गांव के डॉट डॉट उर्फ गांधी जी ढोलवादन कला सर्वप्रशंसित है। दोस्तों आपको बता दें रामदीन मिश्र उर्फ गांधी जी, रामदीन मिश्र। हमारा आंसर हो गया सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तुम चंदन हम पानी में तुम शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? तो भगवान के लिए हुआ है। तो दोस्तों हमारा आंसर हो गया बी नंबर। रैदास की दृष्टि में भगवान और कवि पानी है। तो दोस्तों हम बता दें रैदास की दृष्टि में भगवान चंदन है और कवि क्या है, पानी है। हमारा आंसर हो गया बी नंबर। तो दोस्तों आपको हम बता दें बिहार बोर्ड एग्जाम 2022 क्लास नाइन्थ आपको हम सेट ए बताएं, सेट बी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। दोस्तों आपको हम बता दें कि लाइव क्लास मैथ और साइंस देख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव आप हमारे पिछले वीडियो में भी देख सकते हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव जो है साइंस का भी देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।